11 दिसंबर 2019 को जब नागरिकता संशोधन कानून राज्यसभा में पारित हुआ था, उसी दिन दिल्ली के पाकिस्तानी हिंदू शरणार्थी कैंप Majnu ka tila में एक बच्ची का जन्म हुआ था, जिस बच्ची का नाम नागरिकता रखा गया था। आज वो बच्ची पाँच साल की हो चुकी है और CAA पर अधिसूचना आने के बाद पाकिस्तानी हिंदू शरणार्थी कैंप में भी खुशी की लहर है। उन्हें अब उम्मीद है कि अब वो भारतीय नागरिक बन जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नागरिकता आज लगभग पाँच साल की हो गई है और सुबह-सुबह तैयार यहाँ पर हमारे साथ बैठी हुई हैं। उनकी छोटी बहन सागरिकता भी साथ में है और उनकी दादी माँ भी साथ में है। आपको जब आपने नाम रखा था नागरिकता इनका, उस वक्त तो सिर्फ कानून एक तरह से पारित हुआ था, लेकिन अब लागू हो गया है। क्या उम्मीद है आप लोगों को?
हमारे को बहुत अच्छा लगा। नागरिकता जब बिल पास हुआ था तो सब लोगों ने बोला नागरिकता मिलने वाली है। तो ये बच्ची जब पैदा हो गई थी तो हमने कहा भी नागरिकता मिलेगी क्यों, हम इसी बच्ची को पकड़ ले भाई ये नागरिकता है। तो हम नागरिकता का इतनी इज्जत करें जितने अपने बच्चों की करते हैं।
जी।
हम नागरिकता को बहुत मानते हैं भाई। सत्तर साल से हम वहाँ भटक रहे थे, अदर बदर हो रहे थे, यहाँ आए बारह तेरह साल हो गए, यहाँ पे हमें भटकना ही लग गया। कहीं ना हम जा सकते, ना तीर्थ यात्रा पे, ना बाहर निकल सकते। हम दिल्ली के अंदर बस यहाँ ही बसे पड़े और यहाँ ही सब लोग बोलते हैं पाकिस्तानी पाकिस्तानी। आज हमें हिंदुस्तानी कहने का अधिकार मिला, हमें बहुत अच्छा लगा। और हम कहते हैं इस बच्ची की तरह हम नागरिकता को रखेंगे। हम जितनी इस बच्ची की इज्जत करते हैं हम उसी, उसी नागरिकता की भी इज्जत करेंगे और इसी भी करेंगे। पहले हमें एक मिली थी, आज हमें दो नागरिकताएं मिलेंगी, इसीलिए हमें बहुत अच्छा लगा। modi जी से ये धन्यवाद कहते हैं, आपकी नागरिकता की मनोकामना पूरी होने वाली है। हरिया
बिल्कुल, तो आप देख सकते हैं कि लोग खुश हैं, धन्यवाद भी कर रहे हैं और यहाँ पर तमाम लोग नागरिकता के परिवार के भी हैं, नागरिकता की माताजी भी हैं, उनसे भी हम आ, कोशिश करेंगे बातचीत करने की। किस तरह के घर मकान में रहते हैं ये भी आप तस्वीरें दिखाते रहिए। यहाँ पर एक तरह से कच्चा मकान है, मिट्टी के लेप चढ़ाए हुए हैं और इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं आप ये रसोई घर किस तरह से है। तो इस तरह के अरेंजमेंट में ये लोग लंबे समय से रह रहे हैं, लेकिन अब जब नागरिकता का रास्ता साफ हुआ है तो इन्हें लगता है कि शायद स्थितियां सुधरेंगी और रहने के लिए और बेहतर माहौल भी मिलेगा। आप लोगों को जानकारी मिली होगी, कितनी खुशी है?
हमें बहुत खुशी मिली है कि हमारी modi सरकार ने सुन ली, हमारी बिटिया का नाम पे नागरिकता था, अब भी बहुत नाम पे रोशन हो जाएगा।
हाँ।
हाँ, इन्हीं की वजह से हमें यही लगता है कि हमें नागरिकता मिली है।
आपको लगता है कि आपकी बच्ची लकी है और आपको
हमारी बच्ची लकी है, इसी वजह से मैंने भी न्यूज़ से यही कहा था एक ना एक दिन मेरी बच्ची नागरिकता लेके ही आएगी।
अच्छा,
और मेरी भगवान ने यही मनोकामना ही पूरी कर ली।
बिल्कुल, तो आप देख सकते हैं कि चेहरे पर मुस्कान है, खुशी है और आज लोग इस मौके को सेलिब्रेट कर रहे हैं। नागरिकता भी कुछ कहना चाह रही है, आप भी कुछ बोलोगे?
चल के modi जी, modi धन्यवाद कि
धन्यवाद modi.
धन्यवाद modi जी बोल रही है।
हमारी सुन ली। चल के।
जोड़ने की धन्यवाद modi.
तो आज नागरिकता भी modi जी का धन्यवाद कर रही है, मुस्कुरा रही है, अपने माँ के साथ यहाँ पर मौजूद है। तो इस तरह से लोग आज यहाँ पर majnu ka tila, पाकिस्तानी हिंदू शरणार्थी शिविर जो है, और इसके अलावा भी 5 शिविर दिल्ली में है। रोहिणी सेक्टर 11 की बात करें, चाहे रोहिणी सेक्टर 21 की बात करें, आदर्श नगर की बात करें या फिर छतरपुर भाटी माइंस की बात करें, हर जगह इसी तरह का आज माहौल है, क्योंकि अब ये पाकिस्तान से आए हुए शरणार्थियों को ये यकीन हो गया है कि अब वो भारतीय कहलाएंगे। TV9 भारतवर्ष के लिए खुर्शीद के साथ majnu ka tila दिल्ली से मैं अभिजीत ठाकुर।